नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पाथफाइंडर में। हम लोगों ने भारत के संवैधानिक विकास के इतिहास में पहला पार्ट पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने अट्ठारह तक के Government of India Act के बारे में सब कुछ जान लिया था। 1600 ईस्वी के चार्टर से शुरू करके अट्ठारह का एक्ट तक जो है पूरा देख लिया था, उसके जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं और किन एक्ट्स के द्वारा जो है क्या-क्या बदलाव लाया गया भारत भारत की शासन व्यवस्था में। तो अगर आपने पहला पार्ट वो नहीं देखा है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ज़रूर देख लीजिए। और अब हम आज आगे स्टार्ट करते हैं Government of India Act से। उससे पहले एक निवेदन है कि आप लोग के व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, जो मेरे लिए चिंता का कारण है। आज मैंने एक और वीडियो में ये बात कही थी आपसे, तो थोड़ा सा इंटरेस्ट लीजिए। ऐसे जो है आ, मानते हैं कि अभी कोई आसपास परीक्षा नहीं है, लेकिन परीक्षा के समय जागना जो है, एकदम से जागना और एकदम से ज़्यादा एक्टिव हो जाना कोई समझदारी भरा काम नहीं होता है। अगर आप अभी से जो है तैयारी नहीं करेंगे, देखिए PCS प्री जो है 24 मार्च को, चौबीस जून को निन्यानवे परसेंट होने की संभावनाएं अभी भी हैं। कोई ऐसे संकेत नहीं है कि वो टल जाए, क्योंकि अब तो सिलेबस भी उसका जारी हो चुका है, सब चीज़ें हैं, बस एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है उसके वैकेंसी का आना है जो एक हफ्ते के अंदर आ सकता है। इसलिए जो है थोड़ा सा जागरूक हो जाइए। और इसके अलावा जो है, जो मैं मैंने जैसे बायोडाइवर्सिटी पढ़ाया, बायो रिजर्व पढ़ाया, तो इन्वायरमेंट के सभी टॉपिक जो है इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा मैं Geography को जो है बोर्ड पे पढ़ाने का प्लान कर रहा हूँ। कल या परसों से मैं जो है एक एक कॉन्टिनेंट्स जो है स्टार्ट कर दूंगा। लेकिन आप लोग का इंटरेस्ट कम दिखने के कारण थोड़ा सा मुझे भी ऐसा लगता है कि हो सकता है अभी ये सही समय ना हो जो शुरू करने का। तो आप लोग इसको थोड़ा सीरियसली लीजिए, हर चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं इस समय दे रहा हूँ। और दूसरी चीज़, जो लोग कहते हैं कि सर यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में जो है स्पेशल वीडियो, तो यूपी ट्रिपल एस सी का कोई स्पेशल वीडियो नहीं है। जैसे मैं ये History पढ़ा रहा हूँ तो ये History भी यूपी ट्रिपल एस सी के उसमें काम आएगी। हाँ, ये ज़रूर है कि जब यूपी ट्रिपल एस सी एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी तो कम से कम मैं 10 से 15 वीडियो में स्पेशली जो है यूपी ट्रिपल एस सी के लिए बिल्कुल डेडिकेटेड बना दूंगा, और उसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। जो मैं वादा करता हूँ मैं करता हूँ, जो क्योंकि आपने RO के पहले देखा था मुझे कि मैं एक दिन में जो है मैंने आठ आठ दस दस वीडियो तक डाले थे, क्योंकि मैंने कहा था कि आपसे सिलेबस पूरा करा दूंगा, तो मैंने कराया था। तो चलिए, अब ये सब बातें तो होती रहेंगी, लेकिन आपका सहयोग अपेक्षित है। चैनल को सब्सक्राइब अधिक से अधिक करिए। तो Government of India Act की बात करते हैं। इसमें पहली बार जो है विधि निर्माण प्रक्रिया में भारतीयों की भागीदारी सुनिश्चित की गई, संवैधानिक विकास का सूत्रपात किया गया। केंद्रीय कार्यकारिणी में जो गवर्नर जनरल की काउंसिल में सदस्य संख्या होती थी चार होती थी इससे पहले तक। चौथा सदस्य कौन होता था? विधि विधि सदस्य होता था, जिसके ऊपर किसकी नियुक्ति की गई थी? लॉर्ड मैकाले की। तो इसमें पांचवा सदस्य भी एक जो है जोड़ दिया गया और उसको जो है विधिवेत्ता होना जो है अनिवार्य कर दिया गया। फिर भारत में विभागीय प्रणाली यानी डिपार्टमेंटल सिस्टम की शुरुआत, यानी जो है जो अब तक शासन था वो डिपार्टमेंट्स में नहीं बटा था, तो इस एक्ट के द्वारा जो है जो है डिपार्टमेंटल सिस्टम की शुरुआत की गई कैनिंग द्वारा। भारत में मंत्रिमंडलीय व्यवस्था की नींव पड़ी, क्योंकि जब विभागीय प्रणाली शुरू होगी तो उस विभाग का एक मंत्रिमंडल अलग होगा, उसका एक मंत्री अलग होगा, तो इस तरह से भारत में मंत्रिमंडलीय व्यवस्था की भी नींव इससे पड़ी। और गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दे दी गई, जो इससे पहले जो है किसी भी एक्ट में उसको नहीं दी गई थी। तो ये Government of India Act 1861 की प्रमुख बातें हैं। अब हम मूव करते हैं Government of India Act 1873 पे। तो 1 जनवरी अठारह सौ चौरासी को ईस्ट इंडिया कंपनी को पूरी तरह से भंग कर दिया गया। अभी तक क्या था, ईस्ट इंडिया का कंपनी का शासन भारत से ख़त्म कर दिया गया था, परंतु जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का अस्तित्व जो है था, लेकिन 1 जनवरी अठारह सौ चौरासी को Government of India Act 1873 के अंतर्गत जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को पूरी तरह से भंग कर दिया गया। और इस, इसके बाद जो है कि शाही उपाधि अधिनियम 1876 के द्वारा केंद्रीय इस केंद्रीय कार्यकारिणी में छठवें सदस्य की नियुक्ति की गई। मतलब अभी आपने देखा कि 1861 के एक्ट में 5 काउंसिल मेंबर थे, अब जो है केंद्रीय कार्यकारिणी में छठा सदस्य भी आ गया, जिसको पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट यानी लोक निर्माण विभाग का कार्य सौंपा गया। और शाही उपाधि अधिनियम 1876 के अंतर्गत 28 अप्रैल 1876 को इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री घोषित कर दिया गया। मतलब यही शाही उपाधि अधिनियम था, स्पेशली इसीलिए लाया गया था कि महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी घोषित कर दिया गया। अब हम बात करते हैं Government of India Act 1892 की। तो इसमें जो गवर्नर जनरल की जो है काउंसिल थी, उसके अधिकारों में वृद्धि की गई तथा भारतीय सदस्यों को बजट पर बहस और प्रश्न पूछने का अधिकार दे दिया गया। तो क्वेश्चन यही आता है कि किस एक्ट के द्वारा भारतीयों को बजट पर प्रश्न पूछने और बहस का अधिकार दिया गया, तो आपको बताना है Government of India Act 1892। किंतु मतदान और अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार यहाँ पर नहीं मिला, यानी मतदान नहीं कर सकते थे बजट के दौरान जो है। और अनुपूरक प्रश्न का अर्थ होता है कि अगर आपको कोई जो है लिखित जवाब मिल गया है तो आप उसमें फिर से उस पर एक जो है नई क्वेरी रेज करना, यानी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछना जो है अनुपूरक प्रश्न कहलाता है। तो मतदान एवं अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं था। और इस अधिनियम के द्वारा अंशतः संसदीय प्रणाली एवं अप्रत्यक्ष निर्वाचन का प्रारंभ किया गया। तो ये सब पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है इसके जो है। अब जो है सीधे आते हैं Government of India Act 1909 में। तो 1909 आप जानते हैं जो है कि जो है बहुत ही चर्चा में रहा हुआ एक्ट था जो है, क्योंकि 1905 के बंगाल विभाजन के बाद में भारत में जो है उन्नीस सौ पाँच में जो है बंगाल विभाजन का उद्देश्य ये था कि भारत के सांप्रदायिक सौहार्द यानी हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ा जाए, बंगाल में जो क्रांतिकारी गतिविधियां थी उसका दमन किया जाए। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो है इसको पॉपुलरली हम कैसे जानते हैं, मार्लो मिंटो सुधार के नाम से जानते हैं। मार्ले कौन थे? भारत के सचिव थे। और मिंटो कौन थे? एक वायसराय थे उस समय भारत के, लॉर्ड मिंटो। तो मार्लो मिंटो अधिनियम का लक्ष्य क्या था? जिससे पहले एक्ट आया था अठारह सौ बानवे एक्ट का, उसका सुधार करना, उसमें सुधार करना था। और ये जो मार्लो मिंटो सुधार था ये अरुंडेल समिति की संस्तुति पर लागू किया गया था। इसमें जो सबसे बड़ी और सबसे दुर्भाग्यपूर्ण जो है बात हुई थी वो ये थी कि मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई। लॉर्ड मार्ले ने इस, इसके बारे में जो है एक कथन कहा था जो कई बार पूछा जा चुका है, हम नाग के दांत बो रहे हैं, इसका फल भीषण होगा। ये लॉर्ड मार्ले ने कहा था मुस्लिमों के पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था के जो है संदर्भ में। फिर इसमें जो है इस एक्ट में यानी उन्नीस सौ नौ के एक्ट में बजट पर विवेचना, लोकहित के विषयों पर चर्चा करना तथा अनुपूरक प्रश्न पूछने का भी अधिकार मिल गया। तो इसके पहले जो है अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछे जा सकते थे अठारह सौ इक्यानवे के एक्ट तक जो है, और उसके बाद जो है अब जो है अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार मिल गया। लेकिन बजट पर मतदान का अधिकार अभी भी भारतीयों को नहीं प्राप्त हुआ था। फिर इस अधिनियम से पहली बार किसी भारतीय को वायसराय और गवर्नर जनरल की जो परिषद थी उसमें सम्मिलित किया गया। तो वो कौन थे जो है, सत्येंद्र कुमार सिन्हा को जो है विधि सदस्य बनाया गया गवर्नर जनरल की काउंसिल में। और उसके बाद जो भारत परिषद थी, पंद्रह सदस्यीय भारत परिषद, जिसका हेड कौन होता था, जिसका हेड जो है भारत के सचिव जो मार्ले थे उस समय, भारत का जो सचिव होता था, इस स्टेट सेक्रेटरी जिसे कहते थे, state secretary to the India, वो जो है भारत परिषद यानी इंडिया काउंसिल का अध्यक्ष होता था। और ये इंडिया काउंसिल जो पंद्रह सदस्यीय होती थी वो कहाँ पर रहती थी? ये भारत के लिए कानून और जो है अन्य उपबंध करने के लिए इंग्लैंड में रहकर कार्य करती थी। तो भारत परिषद में पहली बार जो है दो भारतीय यानी केसी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी को जो है एक सदस्य के रूप में शामिल किया गया। और इस अधिनियम के बारे में के एम मुंशी जो है के द्वारा क्या कहा गया था, इन्होंने उभरते प्रजातंत्र को मार डाला, यानी जो मुस्लिम मुस्लिमों को पृथक निर्वाचन का अधिकार दे दिया गया था उसका जो है घोर विरोध किया गया था। और सभी ने कुछ ना कुछ कमेंट किए थे इसके बारे में, लेकिन जो एग्जाम के दृष्टि से इम्पोर्टेंट है तो के एम मुंशी ने कहा था इन्होंने उभरते प्रजातंत्र को मार डाला। अब बात करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, इसको आप जानते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहते हैं या मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो है के बाद से नाम से ये प्रसिद्ध है। तो 1909 के एक्ट में भारतीयों की स्वशासन की मांग पूर्ण नहीं हो सकी थी या वो पूर्ण नहीं कर सका था, क्योंकि तो उसको जो है उसको कुछ हद तक जो है उस पर लीपा पोती करने के लिए Government of India Act 1919 में कुछ जो है व्यवस्थाएं की गई। तो 20 अगस्त 1917 को भारत सचिव कौन बने? मॉन्टेग्यू ने ब्रिटिश सरकार के सुधारों का प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसमें भारत को एक स्वतंत्र डोमिनियन प्रदान करने की बात कर दी गई। तो स्वतंत्र डोमिनियन का अर्थ होता है, डोमिनियन का शाब्दिक अर्थ होता है स्वशासन, यानी उनका प्रस्ताव ये था कि भारत के लोग अपना शासन स्वयं करें, लेकिन वो अधीन किसके रहेंगे? उपनिवेश बनकर रहेंगे इंग्लैंड का, और जो अल्टीमेट सत्ता होगी, अल्टीमेट पावर होगी, वो इंग्लैंड के क्राउन के अधीन होगी। तो ये एक तरह से दोहरी चाल थी जो है, जिसका भारतीयों, भारतीय जो है नेताओं ने बहुत तगड़ा विरोध किया था जो है उस समय। इसी एक्ट में यानी 1919 के एक्ट में महिलाओं को मताधिकार का जो है अधिकार मिला पहली बार, और सांप्रदायिक आधार पर निर्वाचन प्रणाली जो जिसमें पहले मुस्लिमों को शामिल किया गया था, उसमें पंजाब प्रांत में सिखों को जो है पृथक निर्वाचन प्रणाली में शामिल कर लिया गया। उसके अलावा यूरोपियन, एंग्लो इंडियन और भारतीय ईसाइयों को भी कुछ प्रांतों में जो है निर्वाचन प्रणाली में आरक्षण की व्यवस्था की गई। इस एक्ट में जो सबसे बड़ी बात है, जो सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाला फैक्ट वो है कि केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना हुई थी इस एक्ट के द्वारा। अब द्विसदनात्मक विधायिका कैसी थी उसके बारे में देखिए, जो आज के जो है उससे कुछ मेल खाती है। तो इसमें पहली जो है सदन बना था केंद्रीय विधान परिषद, जिसको राज्य सदन भी कहा गया, और ये उच्च सदन था। तो आज का जो राज्यसभा है लगभग लगभग वैसी व्यवस्था थी, और इसमें कुल सदस्य जो है 60 होते थे, जिसमें से 34 सदस्यों का निर्वाचन किया जाता था क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व के आधार पर, और 26 का जो है मनोनयन किया जाता था, सब 26 को मनोनीत किया जाता था। केंद्रीय विधान परिषद जो थी उसका कार्यकाल 5 वर्ष का होता था और प्रतिवर्ष इसका नवीनीकरण होता था। तो ये केंद्रीय विधान परिषद है। दूसरा सदन जो था उसका नाम था केंद्रीय विधानसभा। तो केंद्रीय विधानसभा का कार्यकाल 3 वर्ष का होता था और इसको निम्न सदन बोलते थे। इसमें कुल 145 मेंबर थे। 145 मेंबरों में 104 का निर्वाचन होता था विभिन्न क्षेत्रों से और 41 का मनोनयन होता था। अब 41 जो मनोनीत होते थे वो सदस्य कैसे होते थे? 26 उसमें से शासकीय थे और 15 सदस्य अशासकीय थे। तो केंद्र में पहली बार द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना 1919 के अधिनियम से की गई। अब द्वैत शासन प्रणाली को जो है प्रभावी बनाने के लिए प्रांतीय विषयों को जो स्टेट के सब्जेक्ट्स है उनको दो भागों में बांटा गया।
हस्तांतरित और आरक्षित। हस्तांतरित के अंतर्गत कौन कौन से मैटर आते थे? शिक्षा और स्वास्थ्य जो है हस्तांतरित विषय थे। और आरक्षित कौन से थे? राजस्व, न्याय और पुलिस, जिसपे केवल जो है केंद्र सरकार को जो है कानून बनाने का अधिकार था। तो ये जो द्वैत शासन है इसका जनक भारत में जनक कौन माना जाता है? लियोनस कार्टिस माना जाता है। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। फिर अब बात करते हैं अंग्रेजों द्वारा बनाया गया अंतिम अधिनियम भारत में जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भी है। तो भारत शासन अधिनियम 1935, 4 अगस्त 1935 को जो है ये लागू हुआ था। इसमें क्या था? 321 अनुच्छेद थे, 10 अनुसूचियां थीं और 14 भाग थे। 321 अनुच्छेद, 10 अनुसूची और 14 भाग। भारत शासन अधिनियम 1935 इस दृष्टि से भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगभग लगभग भारत शासन अधिनियम का 60% भाग जो है, जो आज का वर्तमान संविधान है उसमें सीधा सीधा उसी उसी तरह से ले लिया गया था। अब इसमें जो सबसे बड़ा काम हुआ था कि एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना हुई, यानी एक इंडियन फेडरेशन की स्थापना हुई। अब ये जो अखिल भारतीय संघ था इसमें किनको किनको शामिल किया गया? 11 ब्रिटिश प्रांतों को, 6 कमिश्नरियों को और वे रियासतें, यानी रियासतों का संबंध है देसी रियासतों से, जो स्वेच्छा से सम्मिलित हो। मतलब रियासतों को ये अधिकार दिया गया इस अधिनियम में कि आप चाहें तो भारत संघ में शामिल हो जाएं या जो है अपना स्वतंत्र जो है राज्य चलाएं। तो इसमें कोई भी नहीं शामिल हुआ था रियासतों से। और 1 अप्रैल 1937 से प्रांतीय स्वायत्तता लागू कर दी गई, जो इस, इस एक्ट से कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रांतीय स्वायत्तता जो है किस एक्ट के द्वारा लागू की गई, तो भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। और केंद्र, केंद्र में जो है द्वैत शासन भी लागू हुआ इसी एक्ट के द्वारा, और प्रांतों में जो द्वैत शासन स्टार्ट हुआ था वो समाप्त कर दिया गया। अब हम बात करते हैं प्रांतीय स्वायत्तता क्या है। तो प्रांतीय स्वायत्तता का अर्थ है कि प्रांतीय विषयों पर विधि बने, बनाने का अधिकार प्रांतों को दे दिया गया। यानी जो प्रांतीय विधानसभा, विधानसभा और विधानमंडल था वो अपने लिए कानून स्वयं बना सकते थे। इसी एक्ट के अधीन एक संघीय न्यायपालिका का जो है यानी फेडरल कोर्ट का जो स्थापना हुई, दिल्ली में ये स्थापित हुआ। इसमें क्या क्या था, एक मुख्य न्यायाधीश होते थे और 7 न्यायाधीश होते थे उस समय। और जो पहले मुख्य न्यायाधीश बने जो है दिल्ली में वो थे सर मॉरिस ग्वेयर। और ये संघीय न्यायालय 1 अप्रैल 1937 से कार्यरत हो गया। यही संघीय, संघीय न्यायालय आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया बना।
फिर जब इसमें जो है द्वैत शासन प्रणाली और सब लागू कर दिया गया तो इसमें फिर शक्तियों का विभाजन हुआ। शक्तियों के विभाजन जैसे आज है उसी वही सेम चीज़ है, लेकिन इसमें विषय जो है अलग अलग हो गए। तो हम ये देखते हैं कि तीन एक्ट जो है प्रमुख जो है 1935 में, 1950 में अर्थात स्वतंत्रता के समय और वर्तमान में क्या स्थिति है, संघ सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची का। तो जो संघ सूची है उसमें 1935 में उनसठ विषय थे, 1950 में के संविधान में सत्तानवे विषय थे और आज की डेट में लगभग निन्यानवे है, कहीं कहीं सौ भी लिखा मिल जाता है। अभी मैंने एक जगह जब रिसेंटली पढ़ा था, लेकिन निन्यानवे ज़्यादा ऑथेंटिक है। फिर प्रांतीय अगर सूची की बात करें तो चौवन थे 1935 में, छाछठ हुए और वर्तमान में इकसठ हैं। समवर्ती सूची में विषय 1935 में जो है छत्तीस थे, फिर सैंतालीस हुए, फिर बावन हुए। तो 1935 अधिनियम के अंतर्गत जो है 11 प्रांतों में विधानसभाओं का गठन किया गया, जिसके लिए चुनाव कब कराए गए? 1936-37 में चुनाव कराए गए। और उन्नीस सौ उनतालीस में क्या हुआ था, इन विधानसभाओं में जो है इस्तीफा दे दिया था, क्योंकि जर्मनी के विरुद्ध जो है द्वितीय वर्ल्ड वार में युद्ध में जो है भारतीयों को ज़बरदस्ती जो है ढकेल दिया गया था और यहाँ के जो है जो टॉप लीडर्स थे या कांग्रेस जो उस समय की सबसे बड़ी राजनीतिक संस्था थी, उससे कोई भी सलाह मशवरा या राय नहीं ली गई थी। और छह प्रांतों में द्विसदनीय विधानमंडल का गठन हुआ। द्विसदनीय यानी विधानसभा और विधान परिषद जो है, इनका केवल जो है छह प्रांतों में गठन हुआ, बाकी जो है सभी में जो है विधानसभाएं ही रही हैं। फिर 1935 के अधिनियम के अंतर्गत जो है बर्मा भारत से अलग हो गया, यानी बर्मा भारत का अंग नहीं रहा। और इसमें सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली जो 1909 से प्रारंभ हुई थी, उसका और विस्तार कर दिया गया। अब एंग्लो इंडियन, ईसाई और सिखों को भी जो है सांप्रदायिक निर्वाचन में शामिल कर लिया गया। भारत परिषद यानी इंडिया, इंडियन काउंसिल जो बनी थी इंग्लैंड में, जो पंद्रह सदस्यीय होती थी और जिसका हेड कौन होता था? राज्य सचिव, state secretary to the India जो है उसका अंत कर दिया गया, क्योंकि अब वाली शासन प्रणाली रही ही नहीं, तो उसका अंत कर दिया गया। 1937 में चुनाव हुए 11 प्रांतों में, जिसमें से 6 प्रांतों में कांग्रेस की जो है स्पष्ट बहुमत की सरकार बनी और उसके मद्रास, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, मुंबई तथा पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत जो है और असम, यहाँ पर छः जो है ये शुरुआत के मद्रास, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत तथा मुंबई में कांग्रेस की सरकारें बनी और पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत और असम में जो है कांग्रेस के जो है गुट, गुट के जो है पार्टियों से जो है मिलजुल कर जो है सरकार बनी। तो अब हम देख लेते हैं कहाँ पर किस किस की सरकार बनी, क्योंकि ये भी क्वेश्चन आ चुका है। तो मद्रास प्रांत में जो है सी राज राजगोपालाचारी जो है मुख्यमंत्री बने कांग्रेस के। मुंबई में बीजी खरे जो कांग्रेस के थे वो मुख्यमंत्री बने। मध्य प्रांत में एन बी खरे मुख्यमंत्री बने थे, ये भी कांग्रेस के ही थे। बिहार में डॉक्टर कृष्णा सिन्हा कांग्रेस के थे, ये भी ये जो है मुख्यमंत्री बने। संयुक्त प्रांत जो आज का उत्तर प्रदेश है, ये क्वेश्चन आ चुका है तीन चार बार, इसमें गोविंद बल्लभ पंत जो है पहले मुख्यमंत्री बने। उड़ीसा में बी एन दास जो है कांग्रेस के मुख्यमंत्री बने। अब उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत जिसको नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर कहते थे उस समय, वहाँ डॉक्टर खान साहब जो है मुख्यमंत्री बने और जो कांग्रेस के सहयोग से गठबंधन बना था। असम में जो है सादुल्लाह जो है ये भी जो है गठबंधन के द्वारा बना था। सिंध प्रांत में अल्लाह बख्श जो मुस्लिम लीग के जो है थे वो जो है मुख्यमंत्री बने। पंजाब में सिकंदर हयात खान जो यूनियनिस्ट पार्टी से थे वो मुख्यमंत्री बने। और फिर ग्यारहवां प्रांत यानी बंगाल में फजलुल हक जो है मुस्लिम लीग और कृषक से प्रजा पार्टी की, की मिली जुली सरकार जो है वहाँ पर बनी। तो ये तो जो हो गया जो है सभी ग्यारह प्रांतों में मुख्यमंत्री और किस किस पार्टी की सरकारें बनी थी। अब हम बात करते हैं जो 1935 में केंद्रीय मंत्रिमंडल का स्वरूप था वो किस तरह से था। तो केंद्रीय जो है मंत्रिमंडल जो है या केंद्रीय जो है विधायिका जो थी वो दो भागों में बटी हुई थी, विधानसभा और राज्य परिषद। तो विधानसभा में 375 सदस्य होते थे, जिसमें 250 का निर्वाचन यानी 250 सदस्यों का निर्वाचन प्रांतों से किया जाता था और 125 का जो है रियासतों से किया जाता था। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता था। तो इसको आप जो है मान सकते हैं कि ये जो है आज की जो है लोकसभा की जो है का प्रारंभिक जो है शुरुआत थी। फिर राज्य परिषद की बात करते हैं तो राज्य परिषद में 260 सदस्य थे, जिसमें 156 का जो है निर्वाचन जो है प्रांतों से होता था और 104 का जो है रियासतों से निर्वाचन होता था। राज्य परिषद एक स्थायी सदन था जिसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में जो है सेवानिवृत्त जो है हो जाते थे। तो ये रहा जो है 1935 के अधिनियम के बारे में संपूर्ण। तो ये ब्रिटिश काल का जो है आखिरी अधिनियम था जो है अंग्रेजों द्वारा बनाया गया। उसके बाद जो है जो एक्ट्स आए जो है वो भारतीय स्वतंत्रता यानी जो है एक एक्ट और भी है लेकिन उसका विशेष महत्व नहीं है। उन्नीस सौ सैंतालीस का जो भारत स्वतंत्रता अधिनियम है वो भी जो है ब्रिटेन की संसद द्वारा पारित किया गया था। उसमें भारत और पाकिस्तान के विभाजन की घोषणा की गई थी, मेन वही है। और तो अब जो है अब हम लोग जो है सीधे जो है अगला जो है जो टॉपिक है अगला लेक्चर अगला टॉपिक में हम लोग जो है संविधान सभा का किस प्रकार गठन हुआ और संविधान निर्माण की क्या प्रक्रिया रही भारतीय संविधान की, इसके बारे में नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो तब नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। आप जो है इसको एक बार और देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये लेक्चर्स जो है सभी इंपॉर्टेंट हैं। जल्दी मिलते हैं अगले लेक्चर में। नमस्कार, धन्यवाद।